नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। pan card डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आया है, सभी pan card धारियों के लिए खुशखबरी है। अब आप लोग आधार कार्ड के जैसा अपना pan card को भी कभी भी ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। तो कैसे आप लोग अपना pan card को डाउनलोड करेंगे उसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा। अगर आप लोग pan card NSDL के थ्रू बनाए या फिर UTI PSA के थ्रू बनाए या फिर इनकम टैक्स वेबसाइट के थ्रू बनाए, किसी भी वेबसाइट से बनाए अपना pan card को इजीली आप लोग ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो NSDL का अलग वेबसाइट जारी किया गया है, UTI का अलग, और आप लोग इनकम टैक्स जो वेबसाइट है उसका अलग डाउनलोड करने का प्रोसेस है। मैं सभी का जानकारी इस वीडियो में आप लोग को बता रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि आपका जो pan card है वो NSDL के थ्रू बनाया गया है या फिर UTI के थ्रू बनाया गया है या फिर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के थ्रू बनाया गया। तो उसको जानने के लिए आप लोग अपना pan card का बैक साइड में देखे ही होंगे या फिर देख सकते हैं इस प्रकार लिखा हुआ रहता है। अगर UTI के थ्रू pan card बना हुआ रहता है तो UTI ITSL लिखा रहता है। अगर NSDL के थ्रू pan card बनाया रहता है तो बैक साइड में NSDL लिखा हुआ रहता है। तो अगर आपको नहीं पता कि कौन सा वेबसाइट से आपका pan card बना है लेकिन आपको डाउनलोड करना है तो भी कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। क्योंकि आपको NSDL में एक बार ट्राई करना है तो अगर डाटा वेरीफाई होता है तो ठीक है, उससे डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो UTI के थ्रू अगर बना है तो यहाँ पर आप लोग एक बार ट्राई करेंगे, जिस भी वेबसाइट से आपका pan card बना है वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो जाएगा। तभी मैं आप लोग को एक का NSDL के थ्रू डाउनलोड करके दिखा रहा हूँ, फिर UTI के का बात करूँगा, उसके बाद इनकम टैक्स पैन का बात करूँगा। तो सभी का लिंक, डायरेक्ट लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे दे दिए हैं, जाके क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट अपना pan card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपके पास पैन नंबर, अगर आप NSDL के थ्रू pan card बनाए हैं तो इस प्रकार इंटरफेस ओपन होगा। उसके बाद मैं UTI, UTI के थ्रू डाउनलोड करने का प्रोसेस बताऊंगा। तो पहले NSDL वाला देख लीजिए। तो NSDL के थ्रू डाउनलोड करना है तो पैन नंबर से अगर डाउनलोड करना है तो पैन नंबर को टिक करेंगे। अगर एक्नॉलेजमेंट नंबर है आपके पास, पैन नंबर नहीं है तो एक्नॉलेजमेंट नंबर को टिक करेंगे और एक्नॉलेजमेंट नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। फिर मंथ डालेंगे, जिसका pan card download कर रहे हैं उसका मंथ, उसका बाद उसका डेट ऑफ बर्थ का ईयर, फिर कैप्चा को डाल के सबमिट करेंगे। अगर पैन नंबर है तो पैन नंबर में टिक करेंगे, पैन नंबर यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद आधार नंबर फिल करेंगे, उसके बाद उसका डेट ऑफ बर्थ का मंथ फिल करेंगे, ईयर इधर लिखेंगे। जीएसटी टिन है तो देंगे, नहीं तो छोड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इसको टिक करना है, कैप्चा कोड फिल करके सबमिट करना है। जैसे आप सबमिट करेंगे तो आपका डाटा वेरीफाई होगा, आपका mobile number, email ID show होगा, जिस जब pan card बनाए थे तो जो भी नंबर दिए तो नंबर आएगा। उसके बाद आपको उस नंबर पे अपने मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर लेना है, या फिर अगर ईमेल आईडी पे ओटीपी चाहिए तो ईमेल पे क्लिक करेंगे, मोबाइल पे ओटीपी चाहिए तो मोबाइल पे क्लिक करेंगे और ओटीपी को सेंड कर लेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल पे या फिर ईमेल पे जहां आप ओटीपी चाहिए वहां पर ओटीपी आएगा। दोनों जगह करेंगे तो दोनों जगह ओटीपी आएगा, तो किसी एक ही जगह पे आप लोग लेंगे और ओटीपी को वेरीफाई करके सबमिट करेंगे तो आपका ई pan card download हो जाएगा। जैसे आप पीडीएफ फाइल pan card को डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। फिर आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा pan card का, तो pan card का पासवर्ड आपका डेट ऑफ बर्थ ही होगा, मतलब जिसका pan card उसका डेट ऑफ बर्थ। मान के चले फर्स्ट जनवरी 2000 है उसका डेट ऑफ बर्थ, तो zero one zero one two zero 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 इस प्रकार डेट ऑफ बर्थ रहेगा। अगर ग्यारह पाँच दो हज़ार एक है तो ग्यारह जीरो पाँच दो हज़ार एक, तो डेट ऑफ बर्थ सही फिल करेंगे और इंटर करेंगे तो आपका जो pan card इस प्रकार डाउनलोड हो जाएगा। और इस pan card को आप लोग सिर्फ क्रॉप करके, मतलब पहले प्रिंट कर लेंगे इसको, उसके बाद क्रॉप करके लेमिनेशन करके आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अभी UTI के थ्रू अगर आप लोग pan card बनाएं तो उससे कैसे डाउनलोड करेंगे, तो UTI इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन पे दे दिए, जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। फिर आप लोग अपना पैन नंबर को फिल करेंगे, pan card धारी का मंथ और डेट ऑफ बर्थ का ईयर फिल करेंगे, उसका जीएसटी नंबर नहीं है तो छोड़ देंगे, अगर है तो देंगे। उसका बाद यहाँ पर जो वेरिफिकेशन कोड दिखाई दे रहा है इस वेरिफिकेशन कोड को देंगे, सबमिट में क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट बटन पे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। आपका डाटा जो है वो वेरीफाई होगा। उसके बाद इसको ओके करना है। आपका पैन नंबर शो करेगा, पैन का लास्ट डिजिट शो करेगा, मोबाइल नंबर यहाँ पर शो करेगा, मोबाइल का लास्ट डिजिट भी शो करेगा, ईमेल आईडी दिखेगा, ईमेल का लास्ट डिजिट दिखेगा। उसके बाद इस कैप्चा कोड को आपको यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद देख सकते हैं कैप्चा कोड फिल करके मोड ऑफ ओटीपी, ओटीपी आपको कहाँ चाहिए, ईमेल पे चाहिए फिर एसएमएस मोबाइल पे चाहिए, तो देख लेंगे मोबाइल नंबर आपका ही है तो मोबाइल को टिक करेंगे, मोबाइल पे इनकमिंग है कि नहीं वो भी चेक कर लेंगे। अगर ईमेल आईडी भी आप ही का है जो ईमेल आप दिए हैं तो ओनली ईमेल को लेंगे और यहाँ पर इसको टिक करके गेट ओटीपी में क्लिक करेंगे। तो हम सिर्फ एसएमएस को लेते हैं और यहाँ पर गेट ओटीपी में क्लिक करते हैं। फिर यहाँ पर ओटीपी को आपको फिल करना है, जो ओटीपी आपके मोबाइल पे आएगा तो देख सकते हैं हम यहाँ पर ओटीपी को फिल करते हैं और यहाँ पर सबमिट में क्लिक करते हैं। तो ओटीपी को फिल करके जैसे सबमिट में क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं अभी पेमेंट वाला इंटरफेस ओपन हुआ। मतलब जिनका भी pan card अगर 30 दिन पुराना हो जाएगा, आप अगर pan card 30 दिन पहले ही बनाए और अभी डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको आठ रुपया छब्बीस पैसा ऑनलाइन पे करना होगा, आठ रुपया छब्बीस पैसा। अगर pan card अभी आप बनाए एक महीना नहीं हुआ है तो आपका फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड हो जाएगा, उसके लिए कोई चार्ज नहीं लगेगा। तीन बार आप free of cost online download कर सकते हैं, नहीं तो आपको आठ रुपया छब्बीस पैसा ऑनलाइन पे करना पड़ेगा। यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे, उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर फिल करेंगे। ईमेल आईडी सही से फिल करेंगे क्योंकि इसी ईमेल पे अभी आपका pan card भेजा जाएगा।
उसके बाद मोबाइल ईमेल को फिल करते हैं और यहाँ पर बिल डेस्क पर क्लिक करेंगे यहाँ पर और कंटिन्यू विथ पेमेंट में आपको क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू विथ पेमेंट में क्लिक करेंगे तो आपके सामने पेमेंट वाला इंटरफेस ओपन होगा। क्यू आर कोड, यूपीआई किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। तो उसके बाद जैसे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं इधर यूपीआई नंबर से या फिर आप अपना जैसे क्यूआर कोड आ गया तो कोई भी यूपीआई ऐप को ओपन कर लीजिए और स्कैन एंड पे जैसे करते हो वैसे पे कर दीजिएगा। आपका पेमेंट कंफर्म हो जाएगा, आपका ईमेल आईडी पे आपका जो है pan card सेंड कर दिया जाएगा और यहीं पर डाउनलोड भी होगा। उसके बाद ईमेल आईडी को ओपन करेंगे तो आपका pan card दिखेगा। फिर pan card को ओपन करने के लिए जिसका भी pan card है उसका डेट ऑफ बर्थ को फिल करेंगे और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो उनका pan card download हो जाएगा।